Nagpur के बाजारों को अनुशासित करने के लिए यानी भारी भीड़ भाड़ के उचित नियोजन कर दुकानदारों व ग्राहकों के लिए आवागमन सुचारू करने के उद्देश्य से स्मार्ट सिटी कंपनी ने अपना ट्रायल शुरू कर दिया है। सिटी में प्रायोगिक तौर पर सबसे पहले सिताबर्डी मेन रोड को लिया गया है। स्मार्ट सिटी कंपनी द्वारा स्ट्रीट फॉर पीपल बनाने की शुरुआत कर दी गई। मेन रोड में दाएं और बाएं साइड खूबसूरत सी पेंटिंग कर पट्टा बनाया गया है, जिसके पीछे के हिस्से में हॉकर्स की जगह दी जाएगी। इस कलर्ड पैच का हॉकर्स के ग्राहक उपयोग करेंगे, जिससे भीड़ रोड के बीच में नहीं आएगी और वाहनों के आवागमन की सुविधा होगी। स्मार्ट सिटी के अधिकारी ने बताया कि फिलहाल बर्डी मेन रोड को डिसिप्लिन्ड बनाने की टेस्टिंग के उद्देश्य से यह सब किया जा रहा है। उन्होंने बताया कि सिटी के बाजारों को अनुशासित बनाने के लिए स्थानीय आर्किटेक्ट से आइडिया व डिजाइन मांगे गए थे। पहले सीताबर्डी और महल मार्केट को लिया गया, वहीं सकरदरा और चिल्ड्रन पार्क में भी यह प्रयोग किया जाएगा। स्मार्ट सिटी के मार्केट भी स्मार्ट करने के लिए कार्य किया जा रहा है। उसी के चलते स्ट्रीट फॉर पीपल की टेस्टिंग शुरू की जा रही है, जिससे आने वाली दिक्कतें, सहूलियतें आदि का अध्ययन किया जा सके। फिलहाल टेस्ट करने का प्रयास किया जा रहा है। बर्डी मार्केट मेन रोड हॉकरों की समस्या अभी की नहीं है, मामला हाईकोर्ट में भी चल रहा है। बार बार कार्रवाई के चलते यह हॉकर्स अदालत की शरण में है। मनपा की ओर से उन्हें कुछ स्थानों पर हॉकर्स जोन भी बनाकर दिया गया था, लेकिन वे कई कारणों से वहां नहीं गए। इस रोड में सैकड़ों की संख्या में हॉकर्स का कब्जा होता है, जिसके चलते रोज की सुबह से रात तक रोड जाम रहता है। स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट के तहत स्ट्रीट फॉर पीपल की टेस्टिंग शुरू की गई है और क्या इससे हॉकर्स व ग्राहक अनुशासित होते हैं, ये देखने वाली बात होगी।